हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियोज में हम सीखेंगे Microsoft Word में Advance Shortcut की। जैसे कि दोस्तों, आप अभी स्क्रीन पे देख रहे हैं कि बहुत सारे एडवांस लेवल का Shortcut की टाइप किया हुआ है और ये बहुत कम लोग ही जानते हैं। लेकिन आज की इस वीडियोज में हम सीखेंगे दोस्तों बिल्कुल बेसिक से कि एडवांस लेवल का Shortcut की का उपयोग Microsoft Word में किस प्रकार से किया जाता है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे देखिए, पहला Shortcut की है कंट्रोल प्लस क्लोज बड़ी ब्रैकेट है, ठीक है। इसका मतलब होता है दोस्तों font size increase. Font size को बढ़ाने के लिए कंट्रोल प्लस एक क्लोज बड़ी ब्रैकेट है। जैसे कि दोस्तों अगर देखिए यहाँ पे इंक्रीज है, इसको अगर हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं और इसके बाद हम कंट्रोल के साथ ये बड़ी ब्रैकेट को हम प्रेस करेंगे तो देखिए इसकी साइज क्या होगा कि बढ़ रहा है, ठीक है। तो किसी भी टेक्स्ट के साइज को बढ़ाने के लिए कंट्रोल प्लस क्लोज बड़ी ब्रैकेट का उपयोग आप कर सकते हैं। और उसी के देखिए नीचे है दोस्तों यहाँ पे कि कंट्रोल है जो ओपन बड़ी ब्रैकेट है, ठीक है। तो इसका काम है कि फॉन्ट साइज डिक्रीज, डिक्रीज का मतलब होता है घटाना। जैसे कि दोस्तों अगर देखिए इंक्रीज बड़ा है और इसको हम घटाना चाहते हैं तो बस उसकी उसी के बगल में है कंट्रोल और ये ओपन ब्रैकेट, तो देखिए क्या होता है कि ये फॉन्ट का साइज बढ़ रहा है। तो दोस्तों आप चाहें तो पूरे के साइज सेलेक्ट करके इसकी साइज को अगर बढ़ाना है तो इस तरीक़ा से बढ़ा सकते हैं और घटाना है तो इसी तरीक़ा से इसको आप जितना चाहें उतना कम कर सकते हैं। तो इस प्रकार से ये दोनों Shortcut की काम करता है, ठीक है। एक फॉन्ट के साइज को बढ़ाता है, एक फॉन्ट के साइज को घटाता है। अगर आप यहाँ से ऑप्शंस भी देखें दोस्तों तो होम में जाकर और देखिए यहाँ से है फॉन्ट साइज है, यहाँ से देख साइज को आप देखिए इस तरीक़ा से बढ़ा सकते हैं और इस तरीक़ा से आप घटा सकते हैं, ठीक है। जितना ज़रूरत है उतना आप घटा सकते हैं, जितना ज़रूरत है उतना आप साइज फॉन्ट के बढ़ा सकते हैं। तो ये Shortcut की की मदद से आप बढ़ा सकते हैं, यहाँ से आप डायरेक्ट ऑप्शन की मदद से बढ़ा सकते हैं, ठीक है। आप इसके नेक्स्ट में आ जाइए दोस्तों, यहाँ पे है कंट्रोल शिफ्ट और डी। इसका मतलब है दोस्तों डबल अंडरलाइन, ठीक है। आप किसी भी सेंटेंस में लाइन देना चाहते हैं, ठीक है। जैसे कि हम सपोज जाते हैं कि ये डबल अंडरलाइन को सेलेक्ट करके और हम यहाँ से कंट्रोल शिफ्ट और डी करेंगे। देखिए कंट्रोल शिफ्ट और डी प्रेस एक साथ कीबोर्ड पे करते हैं तो देखिए इसके नीचे डबल अंडरलाइन आ गया, ठीक है। अगर आप सिंगल लाइन देना चाहते हैं दोस्तों तो क्या करेंगे, देखिए अगर फॉन्ट साइज यहाँ पे, ठीक है, इसको सेलेक्ट किए, इसके बाद क्या करेंगे, कंट्रोल अगर सिर्फ आप you press करते हैं कीबोर्ड पे कंट्रोल और यू, तो देखिए सिंगल लाइन आता है, ठीक है। तो आप अगर किसी भी सेंटेंस के नीचे लाइन अगर एक देना चाहते हैं तो कंट्रोल यू का उपयोग करेंगे, ठीक है। और डबल देना चाहते हैं दोस्तों तो कंट्रोल शिफ्ट और डी, ठीक है।
इसका हम उपयोग करेंगे। लेकिन दोस्तों अगर हटाना है तो फिर सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल यू आप एक बार प्रेस करेंगे तो देखिए क्या होगा कि हट जाएगा कीबोर्ड पर से। और इसको भी डबल को हटाना है दोस्तों तो बस कुछ सिंपल सी है, कंट्रोल शिफ्ट डी एक बार फिर से प्रेस आपको कर देना है, ये ऑटोमेटिक हट जाएगा। लेकिन अगर ऑप्शन से हटाना चाहते हैं दोस्तों तो देखिए यहाँ पे अंडरलाइन है, होम टैब के ये फॉन्ट ग्रुप के अंदर अंडरलाइन, ठीक है। आप यहाँ से भी किसी के वर्ड के नीचे आप लाइनिंग दे सकते हैं, बहुत प्रकार का लाइन यहाँ पे है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए दोस्तों, यहाँ पे है कंट्रोल इंड का मतलब होता है go to end the file. कहने का मतलब हो गया कि सबसे लास्ट फाइल में सबसे अंतिम पेज पे जाने के लिए कंट्रोल और इंड का उपयोग करते हैं, ठीक है। तो अपने कीबोर्ड पे देखिए कंट्रोल इंड अगर बटन होता है वहाँ पे हम प्रेस करेंगे, देखिए कंट्रोल और इंड कीबोर्ड पर एक साथ दबाते हैं तो सबसे लास्ट पेज पे हम चले आएंगे। देखिए पूरे अंतिम पेज है, जिसके बाद कोई भी पेज नहीं है। तो सबसे लास्ट पेज पे जाने के लिए किसका उपयोग करेंगे, कंट्रोल प्लस इंड का, ठीक है, कंट्रोल प्लस इंड के। लेकिन अगर दोस्तों देखिए कंट्रोल होम है, कंट्रोल होम का मतलब होता है go to starting of the file, मतलब अगर आप कोई भी पेज पे हैं, ठीक है, और आप चाहते हैं कि फर्स्ट पेज पे आ जाएं तो उसके लिए आपको कंट्रोल प्लस होम का उपयोग करना होगा, ठीक है। चलिए पहले हम क्या करते हैं कि पेज नंबर टू पे चले आते हैं। देखिए पेज नंबर दूसरा पे चले आए, आप कंट्रोल प्लस होम करते हैं, ठीक, कीबोर्ड पे कंट्रोल और होम देखिए प्रेस करते हैं, सबसे फर्स्ट में हम चले आए। तो Microsoft Word में सबसे पहला पेज पे आने के लिए आपको कीबोर्ड पे कंट्रोल प्लस होम का बटन प्रेस करेंगे तो सबसे फर्स्ट पेज पे हम चले आएंगे। और कंट्रोल प्लस होम का प्रयोग करेंगे, कंट्रोल प्लस इंड का प्रयोग करेंगे तो सबसे लास्ट पेज पे चले जाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट में आते हैं दोस्तों, यहाँ पे देखिए क्या है, कंट्रोल शिफ्ट और प्लस, ठीक है, ये तीन बटन है जो एक साथ आपको प्रेस करना है, कंट्रोल शिफ्ट और प्लस। इसका काम है सुपर स्क्रिप्ट, मतलब हुआ किसी नंबर के ऊपर पावर देने के लिए इसका उपयोग करते हैं। चलिए यहाँ पे खाली कर देते हैं, ठीक है, और यहाँ पे हम लिख देते हैं कि सौ, सॉरी यहाँ पे हम लिख देते हैं दस पे पावर दो। तो इसको लिए क्या करेंगे दोस्तों कि दस पे अगर हमको पावर दो देना है तो तीनों को एक साथ लिख दिए एक सौ दो, और जिसको ऊपर भेजना है उसको सेलेक्ट कर लेंगे, जिसे दो को सेलेक्ट कर लेंगे और कंट्रोल शिफ्ट और प्लस, ठीक है, कंट्रोल शिफ्ट और प्लस देखिए बटन हम प्रेस करेंगे तो देखिए ऊपर चला गया, ठीक है। तो यहाँ से किसी भी नंबर के ऊपर आप पावर दे सकते हैं और उसे बाहर आने के लिए कंट्रोल शिफ्ट और फिर प्लस का बटन दबाएंगे तो उससे हम बाहर चले आएंगे।
उसी तरह देखिए एक्स टू है, अगर हम टू को एक्स के ऊपर भेजना चाहते हैं तो कंट्रोल शिफ्ट और प्लस का बटन प्रेस करेंगे तो देखिए एक्स के ऊपर दो चला गया, ठीक है। उसी प्रकार से अगर यहाँ पर भी आप कंट्रोल शिफ्ट और you plus press करेंगे और हम चाहते हैं कि ए पे पावर लिखना है, A two plus B two, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, सॉरी दोस्तों यहाँ पे प्लस का साइन हमको देना था लेकिन दे दिए हम बराबर का, ठीक है। A two plus B two, हमको लिखना A square plus B square, ठीक है। तो दो को क्या करेंगे, सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद देखिए ऑप्शन से क्या देखना, होम टैब में जाना है, यहाँ से देखिए एक्स पे पावर है, इसका काम है सुपर स्क्रिप्ट पे क्लिक करेंगे, देखिए ऊपर चला गया, और यहाँ से सेलेक्ट करके यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ऊपर चला आया। और इसका shortcut key है दोस्तों control plus shift plus plus, ठीक है। तो यहाँ से इसका उपयोग आप बहुत आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन नेक्स्ट है दोस्तों कंट्रोल सिर्फ प्लस, सिंपल कंट्रोल के साथ प्लस आपको दबाएंगे तो सब स्क्रिप्ट होगा, ठीक है। जैसे कि देखिए ये सबसे नीचे वाला यहाँ पे है, इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं। अब किसी नंबर के नीचे नंबर आपको देना है, ठीक है। अभी तो आपने सीखेंगे ऊपर नंबर देना, लेकिन किसी नंबर के नीचे नंबर देना है तो उसको लिए आपको यहाँ पे क्या करना है कि देखिए एच टू ओ लिखा हुआ, ठीक है। हमको टू को नीचे लाना था, टू को सेलेक्ट करेंगे और कंट्रोल के साथ आपको एक बार सिर्फ प्लस प्रेस कर देना है, देखिए आ गया नीचे। अगर हमको दोस्तों यहाँ पे दस के नीचे दो लाना है, ठीक है, तो दस हमने लिख दिए, उसके बाद दो भी लिख दिए, उसके बाद सेलेक्ट करेंगे और ऑप्शन से आना होम टैब के अंदर, देखिए यहाँ पे है सब स्क्रिप्ट, सुपर स्क्रिप्ट के बगल में, और यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देखिए नीचे भी चला आया। तो बहुत आसानी से भी आप shortcut key के मदद से भी कर सकते हैं और यहाँ से ऑप्शन के मदद से भी आप कर सकते हैं, ठीक है। तो पहले सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद कंट्रोल के साथ प्लस बटन प्रेस करेंगे तो नीचे चला आएगा। चलिए नेक्स्ट चलिए नीचे दोस्तों, कंट्रोल शिफ्ट और सी, इसका मतलब है फॉर्मेट कॉपी। फॉर्मेट कॉपी का मतलब है दोस्तों कि आपने जो भी कलर के कोई भी फॉन्ट को बनाए हैं, ठीक है। चलिए देखिए इसको हम अभी फॉर्मेट कॉपी है, इसको हम यहाँ से ग्रीन बना देते हैं, ठीक है। अभी हो गया ग्रीन। अब इस ग्रीन को हम चाहते हैं कि किसी दूसरे पे पेस्ट कर देना, यहाँ पे हम लिख देते हैं computer, C O M P U T E R, हमने टाइप कर दिया, तो अभी क्या हो गया, ग्रीन हो गया। और इसको हम कौन सा कलर कर देते हैं, यहाँ से कलर को चेंज कर देते हैं, चलिए रेड कर दिए। आप चाहते हैं कि Computer को भी हम ग्रीन बना दें, लेकिन Computer ही लिखा रहे हैं, ठीक है। और इसका देखिए स्टाइल दूसरा बदल देते हैं, यहाँ से गए, इसको हम यहाँ से अंडरलाइन कर दिए, देखिए इसका फॉर्मेट बदल गया। अब इस फॉर्मेट को पहले सेलेक्ट करना है और कीबोर्ड पे कंट्रोल शिफ्ट और सी का बटन एक साथ प्रेस करेंगे, और उसके बाद जिस पे जाके अगर कंट्रोल शिफ्ट और भी कर देंगे, देखिए इसके नीचे वाला बटन देखिए Shortcut की है, कंट्रोल शिफ्ट और भी, ये दोनों Shortcut की एक साथ ही काम करेगा, अलग अलग काम नहीं करेगा। पहले आपको कंट्रोल शिफ्ट सी दबाना है, इसके बाद आपको कंट्रोल शिफ्ट भी दबाना है, ठीक है। तो यहाँ से देखिए कंट्रोल शिफ्ट सी तो हमने दबा दिए सेलेक्ट करके, और कंट्रोल शिफ्ट और भी देखिए दबाएंगे तो क्या हो गया, ग्रीन हो गया। इसका कॉपी होके सेम टू कलर भी आ गया, इसके नीचे अंडर लाइन भी आ गया, ठीक है। उसी तरीका से देखिए ब्लैक नीचे वाले है, फॉर्मेट पेस्ट ब्लैक है, ठीक है, और ये क्या है, ग्रीन है। इस ग्रीन को हम यहाँ से रेड बना देते हैं, क्या हो गया, रेड। आ इस रेड को हम चाहते हैं कि इस पे आके लग जाए, ठीक है। इसको हम इटैलिक भी कर देते हैं थोड़ा, देखिए इसका फॉर्मेट हम थोड़ा सा चेंज कर देते हैं, देखिए इस फॉर्मेट में हो गया। और इस फॉर्मेट को पहले सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल शिफ्ट और सी कीबोर्ड पे प्रेस करेंगे और इस पर जिसको पर आपको अप्लाई करना है उसको सेलेक्ट करेंगे और कंट्रोल शिफ्ट और भी एक साथ प्रेस करेंगे, तो देखिए सेम टू कॉपी होके आ गया। जब दोस्तों ज़्यादा आपको काम करना पड़े, सिंपल सी काम रहे तो आप ऑटोमेटिक कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा काम करना रहेगा दोस्तों किसी भी सेंटेंस पे, पैराग्राफ पे, तो आप इसकी मदद से बहुत कम समय में किसी भी पैराग्राफ को एक नया स्टाइल दे सकते हैं, ठीक है। एक जगह से दूसरे जगह पे जाने के लिए आपको कीबोर्ड पर एफ फाइव बटन का प्रेस करना है, जो कि फंक्शन बटन होता है, ठीक है। तो हम देखिए यहाँ पे एफ फाइव बटन को हम प्रेस करते हैं तो क्या होता है, देखिए एक डायलॉग बॉक्स खुल गया। इस डायलॉग बॉक्स का काम है दोस्तों, जिस पेज पे आप जाना चाहते हैं उस पेज का नाम यहाँ पे क्या कर दीजिए, लिख दीजिए। जैसे पेज नंबर हमको चाहना है तीन पे, तो यहाँ पे तीन लिख दिए, ठीक है। और गो टू पे क्लिक करेंगे तो देखिए पेज नंबर थ्री पे चले आए। अगर यहाँ से हम चाहते हैं कि एक लिख कर अगर हम गो टू पर क्लिक करते हैं तो पेज नंबर एक पे देखिए चले आए। तो गो टू के मदद से दोस्तों आप चाहें तो जिस पेज पे जाना चाहते हैं उस पेज पे आप जंप कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट हम आ जाते हैं, गो टू तो आप सीख लिए। आ जाइए यहाँ पे एफ सेवन, इसका काम है दोस्तों चेक स्पेलिंग इन ग्रामर, ठीक है। आप कोई वर्ड जैसे कि हम पेज पे लिख दिए, जैसे हम लिख दिए A double P L E होता है, लेकिन हमने इसको गलत करके ए लिख दिए, ठीक है। अभी देखिए ये जो एप्पल लिखा हुआ है ये गलत है, ठीक है, और इसको हम चेक करना चाहते हैं कि गलत है कि सही वर्ड लिखा हुआ है, तो पहले सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद कीबोर्ड पे एफ सेवन दबाना है, ठीक है। तो एफ सेवन हम यहाँ पे प्रेस कर देते हैं, तो देखिए इस डायलॉग बॉक्स आ गया, स्पेलिंग एंड ग्रामर का डायलॉग बॉक्स है। इसमें देखिए इससे रिलेटेड बहुत सारे यहाँ सजेशन दे दिया है कि एप्पल जो है गलत है, यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, एप्पल ले सकते हैं, एप्पल ले सकते हैं, अप्लाई ले सकते हैं, एप्लीज कर सकते हैं। जिसको आपको लेना उसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से क्या कर देंगे, चेंज। तो देखिए आपका हो जाएगा पूरा चेंज। यहाँ पे देखिए हमने लिखे थे ए आ गया ई, मतलब ए वर्ड सही हो गया, ठीक है।
तो जो भी वर्ड को आपको चेक करना है उसको पहले सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद क्या करना है कि आपको एफ सेवन बटन को प्रेस करेंगे तो डायलॉग बॉक्स खुलेगा और उसमें आपको उसी वर्ड को लिखना है तो इग्नोर कर देंगे, अगर चेंज करना तो चेंज पे हम क्लिक करेंगे। नेक्स्ट आ जाइए दोस्तों एफ ट्वेल्व है, इसका काम है सेव एज। एक होता है दोस्तों सेव, एक होता है सेव एज। सेव का मतलब दोस्तों अगर आप नया डॉक्यूमेंट बना रहे हैं तो उसको आप सेव करेंगे तो सेव हो जाएगा। लेकिन दोस्तों एफ ट्वेल्व का मतलब है सेव एज, तो इसका मतलब है कि जो फाइल आपने सेव कर लिए हैं उसी फाइल को किसी दूसरे के नाम से सेव किया गया फाइल किसी दूसरे के नाम से आप किसी दूसरा जगह पे, लोकेशन पे, स्थान पे अगर सेव आपको करना है तो एफ ट्वेल्व बटन का उपयोग करते हैं। तो चलिए हम दबाते हैं कीबोर्ड पे एफ ट्वेल्व। एफ ट्वेल्व दबाएं दोस्तों तो देखिए सेव एज का डायलॉग बॉक्स खुल गया है। आप इसको जहाँ पे आप सेव करना चाहते हैं वहाँ पे आप सेव, चलिए डेस्कटॉप पे हम गए और इसका नाम यहाँ पे हम कुछ और रख देते हैं, ठीक है। यहाँ पर A D V A N C E advance ten लिख दिए, ठीक है। और यहाँ पे सेव, सेव कर दिए। चलिए डेस्कटॉप पे है कि नहीं देख लेते हैं एक बार। तो यहाँ से गए, मिनिमाइज कर लिए और देखिए डेस्कटॉप पे अभी एडवांस टेन के नाम से फाइल सेव हो गया है, ठीक है। तो आप सेव एज की मदद से सेव किया गया फाइल को किसी दूसरे के नाम से किसी दूसरा जगह पे आप सेव कर सकते हैं। पहले दोस्तों ये फाइल Advance Shortcut key के नाम से सेव था, अब ये फाइल एडवांस दस या टेन के नाम से सेव हो गया है। चलिए दोस्तों आप नेक्स्ट हम चलते हैं कि कंट्रोल शिफ्ट और है ग्रेटर देन। एक होता है दोस्तों लेस देन, एक होता है ग्रेटर देन। यहाँ से काम है दोस्तों कि किसी भी फॉन्ट के साइज को बढ़ाने के लिए इसका उपयोग करेंगे। चलिए हम यहाँ पे नीचे अपने चैनल का नाम लिख देते हैं D S I computer, C O M P U T E R, ठीक है। और इसको सिलेक्ट करके इसकी साइज को हम बढ़ाना चाहते हैं तो कीबोर्ड पर क्या प्रेस करेंगे दोस्तों, कंट्रोल शिफ्ट और ग्रेटर देन। तो कंट्रोल शिफ्ट और देखिए ग्रेटर देन बढ़ाएंगे तो इसकी साइज बढ़ रहा, ठीक है। और इसकी साइज घटाना है तो क्या करना है दोस्तों, इसकी साइज घटाना है तो आपको करना कंट्रोल शिफ्ट और लेस देन, ठीक है। तो कीबोर्ड पे चलिए दबाइए कंट्रोल शिफ्ट और लेस देन, कंट्रोल शिफ्ट और लेस देन। देखिए इसकी साइज अब कम होने लगा। तो फॉन्ट के साइज बढ़ाने के लिए कंट्रोल शिफ्ट ग्रेटर देन, घटाने के लिए कंट्रोल शिफ्ट लेस देन। आप ये दोनों का उपयोग करके आप किसी भी फॉन्ट के साइज को बढ़ा सकते हैं और घटा सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों यहाँ पे है माउस। माउस का काम है किसी भी पेज को मूव करना या किसी भी प्रोग्राम को एक्सेस करना, लेकिन आपको यहाँ पे करना है control plus mouse scroll button. मतलब माउस में तीन बटन होता, एक लेफ्ट होता, एक राइट होता, एक स्क्रॉल बटन होता है, ठीक है। तो आपको बीच वाले बटन जो सर्किल की तरह होता घूमता है, ठीक है, तो उसको क्या करना है कि आपको कंट्रोल के साथ क्या करेंगे, घुराएंगे तो क्या होगा कि जूम इन, जूम इन का मतलब पेज के साइज को बढ़ाना और जूम आउट का मतलब पेज के साइज को घटाना। तो उसको क्या करेंगे, बीच वाले जो माउस का बटन होता है स्क्रॉल बटन, उसको अगर मूव करेंगे हम तो देखिए पेज का साइज घटेगा और बढ़ेगा। तो इस तरीका से आप माउस को कंट्रोल के साथ अगर स्क्रॉल बटन दबाते हैं तो अपने पेज के साइज को बढ़ा सकते हैं और घटा सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट में आइए दोस्तों, शिफ्ट प्लस होम, इसका काम है select line from end to start, मतलब कि किसी भी लाइन को लास्ट से लेकर फर्स्ट तक, मतलब अंत से लेके पहला सबसे आगे तक सेलेक्ट करने के लिए हम शिफ्ट प्लस होम का यूज करेंगे। जैसे देखिए अगर हम टू तर कर्सर रख देते हैं, ठीक है, अभी मेरा कर्सर टू तर है और हम क्या करेंगे कि शिफ्ट के साथ होम बटन प्रेस करेंगे, शिफ्ट के साथ, चलिए शिफ्ट तक प्रेस करेंगे और होम, तो देखिए क्या हो गया, लास्ट से लेकर फर्स्ट तक पूरा लाइन सेलेक्ट हो गया, ठीक है। और अगर हम दोस्तों यही वाला क्या है कि शिफ्ट के साथ इंड है, मतलब कि select line from start to end, मतलब शुरू से लास्ट तक सेलेक्ट करने के लिए किसी लाइन को हम शिफ्ट के साथ इंड बटन प्रेस करेंगे। तो चलिए देखिए हम यहाँ पे सेलेक्ट कर रख दिए कर्सर को, इसके बाद हम शिफ्ट के साथ होम बटन प्रेस करेंगे, देखिए लास्ट में आ गया, ठीक है। तो इस प्रकार से पूरे लाइन को सिलेक्ट करने के लिए अंत से शुरू तक शिफ्ट होम और शुरू से अंत तक शिफ्ट इंड का उपयोग करेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट में आ जाइए दोस्तों, अल्ट प्लस कंट्रोल प्लस एस, ठीक है, स्प्लिट द डॉक्यूमेंट विंडो. अभी हमारे पास जो विंडो खुला हुआ दोस्तों, इसके दो भाग में डिवाइड करने के लिए हम alt plus control plus shift का उपयोग करेंगे तो ये दो भाग में डिवाइड हो जाएगा। कैसे होगा चलिए करके देखते हैं। तो सबसे पहले अल्ट हम दबाएं बटन, इसके बाद कंट्रोल दबाएं, इसके बाद एस दबाते हैं। देखिए यहाँ पे एक लाइन आ गया है, इस लाइन को जिस जगह हम क्लिक कर देंगे वहाँ से मेरा विंडो दो भाग में बढ़ जाएगा। चलिए यहाँ पे क्लिक कर देते हैं, यहाँ से देखिए नीचे दूसरा हो गया दोस्तों, देखिए मूव हो रहा है, ठीक है, और ऊपर देखिए दूसरा है, ठीक है, मूव है, मतलब हमारा विंडो दो भाग में डिवाइड हो गया है, ठीक है। तो इसको हटाने के लिए दोस्तों आपको क्या करना है कि व्यू बटन में जाना है और यहाँ से देखिए रिमूव स्प्लिट है, विंडो ब्लॉक के अंदर रिमूव स्प्लिट क्लिक करेंगे हट जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आप हटा सकते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों अल्ट शिफ्ट और डी, करेंट डेट मतलब कि दोस्तों करेंट डेट कहने का मतलब हुआ आज का डेट, अभी का डेट देखना है कि आज कौन सा तारीख है, कौन सा तिथि है, तो उसको लिए आपको अल्ट शिफ्ट और डी प्रेस करना है। तो चलिए कीबोर्ड पे हम प्रेस करते हैं अल्ट शिफ्ट और डी। तो देखिए आज 21 तारीख नौवां महीना 2023 है, ठीक है। तो इस प्रकार से अपने Microsoft Word में क्या है कि आप बहुत आसानी से इसको ला सकते हैं अपने डेट को, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों यहाँ पे alt plus control plus T, ठीक है। इसका काम है इंसर्ट टाइम, मतलब अपने टाइम को पेज पे लाने के लिए हम अल्ट कंट्रोल और टी बटन का उपयोग करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये आ जाएगा। तो चलिए हम कीबोर्ड पे प्रेस करेंगे, जिस जगह लाना कर्सर को रखें अल्ट कंट्रोल टी। तो हम अगर प्रेस करते हैं अल्ट शिफ्ट और टी तो देखिए अब यहाँ पे आ गया है। इस तरीका से टाइम हिंदी में आ गया, अपहरण है, ठीक है। इस प्रकार से मतलब दोस्तों यहाँ पे जो shortcut की है मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई है, ठीक है। यहाँ पे हम लिख देते हैं शिफ्ट होता है S H I F T, ठीक है। आप शिफ्ट लिख दीजिएगा दोस्तों, क्योंकि हिंदी में भी लिखा रहा है, इसको हम हटा के और यहाँ से फॉन्ट को साइज को हम क्या कर देते हैं, इंग्लिश कर देते हैं एरियल। और उसके बाद देखिए हम यहाँ पे प्रेस करते हैं तो यहाँ से देखिए नहीं टाइप हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे आप लोग शिफ्ट लिख लिया दोस्तों, जैसे कि हम यहाँ पे क्या करते हैं कि लिख देते हैं, यहाँ पे देखिए टाइप नहीं हो रहा है, ठीक है, कुछ वजह है इसलिए टाइप नहीं हो रहा। यहाँ पे क्या हो जाएगा, शिफ्ट हो जाएगा, कंट्रोल हट जाएगा। चलिए नेक्स्ट आइए दोस्तों अल्ट प्लस टैब। इसका काम है to switch between one program to another program, मतलब कि एक प्रोग्राम से किसी दूसरे प्रोग्राम में जाने के लिए क्या करेंगे, अल्ट प्लस टैब का उपयोग करेंगे। तो चलिए कीबोर्ड पे हम अल्ट प्लस टैब दबाते हैं, अल्ट और टैब। देखिए मेरे पास तीन विंडो खुला हुआ है, एक मेरा रिकॉर्डिंग चल रही है, एक डॉक्यूमेंट वन है जिस पे देखिए क्लिक करेंगे तो इस तरीक़ा से खुल जाएगा, इस पर कुछ भी नहीं है, डॉक्यूमेंट वन इस तरह से खुला हुआ है। अगर हमको दूसरे पे जाना है दोस्तों तो फिर अल्ट के साथ टैब बटन एक एक करके प्रेस करेंगे, जिस पे जाना है उसको सेलेक्ट करके छोड़ देंगे, ठीक है। देखिए वो बट विंडो आ जाएगा। इसके बाद है दोस्तों डबल क्लिक, मतलब यहाँ पे लिख दिए माउस। अगर माउस से डबल क्लिक करेंगे टू एनी वर्ड, कोई एक वर्ड को सेलेक्ट करने के लिए हम यहाँ पे डबल क्लिक माउस से करते हैं तो देखिए वर्ड सेलेक्ट हो जाएगा। अगर माउस को सेलेक्ट करना है यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे सेलेक्ट हो जाएगा। सेलेक्ट को करना डबल क्लिक सेलेक्ट हो जाएगा। किसी भी वर्ड को, एक सिंगल वर्ड को सेलेक्ट करना है तो माउस से डबल क्लिक करेंगे सेलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। लेफ्ट बटन को आपको डबल क्लिक करना है, ठीक है। अब यहाँ से क्या बोल रहा है, ट्रिपल क्लिक। माउस को अगर हम तीन बार लगातार क्लिक करते हैं टू सेलेक्ट एनी पैराग्राफ, मतलब कि किसी एक पैराग्राफ को सेलेक्ट करने के लिए यहाँ से ट्रिपल क्लिक करेंगे। तो चलिए यहाँ से एक पैराग्राफ हम ला देते हैं सबसे पहले। तो पैराग्राफ लाने के लिए अब क्या करेंगे, कीबोर्ड पे इक्वल, यहाँ से पहले नहीं टाइप हो रहा दोस्तों, किसी वजह से टाइप यहाँ पे नहीं हो रहा है और कुछ यहाँ पे सेटिंग लगता हो गया, ठीक है। कुछ भी टाइप करें तो यहाँ पे टाइप नहीं हो रहा है, ठीक है। तो हम यहाँ से एक बार कोशिश कर लेते हैं और कि यहाँ से टाइप क्यों नहीं हो रहा है किसी वर्ड, और इक्वल देते हैं, देखिए टाइप नहीं हो रहा है, ठीक है, नहीं हो रहा। चलिए छोड़िए। मतलब कहने का हुआ दोस्तों कि आप क्या कीजिएगा कि कोई भी पैराग्राफ है, चलिए एक दूसरे विंडो में चल जाते हैं, अल्ट के साथ टाइप हम प्रयोग करेंगे, हम न्यू वाले में चले जाते हैं और यहाँ से इक्वल, यहाँ से भी टाइप नहीं हो रहा दोस्तों, कोई वजह है, ठीक है, इस वजह से टाइप नहीं हो पा रही है। तो ट्रिपल क्लिक का मतलब हुआ दोस्तों किसी एक पैराग्राफ को अगर आपको सेलेक्ट करना तो माउस को तीन बार क्लिक करेंगे तो पूरा जो भी पैराग्राफ है वो सेलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और एक बार दो बार क्लिक करेंगे दोस्तों तो एक वर्ड होगा, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए दोस्तों यहाँ पे विंडो प्लस एम, इसका काम है मिनीमाइज। मिनीमाइज का मतलब दोस्तों जैसे कि पूरा प्रोग्राम आपको टास्क बार में आके छिप जाना, ठीक है। तो चलिए हम विंडो के साथ एम दबाते हैं, ठीक है। विंडो बटन देखिए आपको जिस तरह से स्टार्ट बटन लग रहा है लोगो उसी तरीका से कीबोर्ड पर रहेगा, दो विंडो बटन होता है। तो विंडो प्लस एम, तो विंडो प्लस एम हम प्रेस करते हैं, देखिए आपका प्रोग्राम छिप कर कहाँ चला जाएगा दोस्तों, ये टास्क बार में। और टास्क बार में यहाँ पर फिर से आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप अपने प्रोग्राम को छिपा सकते हैं टास्क बार में, ठीक है, मिनिमाइज करके। अगर मिनिमाइज करना दोस्तों तो यहाँ से प्रोग्राम में ये टॉप में रहता है राइट साइड में, यहाँ मिनिमाइज यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देखिए आपको प्रोग्राम छिप जाएगा। और यहाँ से क्लिक करेंगे फिर से जो भी प्रोग्राम है पूरा डेस्कटॉप पे सेट हो जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों alt plus F four any close any program, मतलब कहने को आपकी कोई भी विंडो खुला हुआ, जैसे अभी मेरा पास Microsoft Word खुला हुआ है और अल्ट एफ फोर करेंगे तो ये जो अभी विंडो खुला हुआ ये बंद हो जाएगा। तो चलिए एक दूसरा विंडो हम ले आते हैं, ठीक है, लिया यहाँ पे और इसको बंद करते हैं तो अल्ट प्लस एफ फोर, तो देखिए पूछेगा कि इस डॉक्यूमेंट में किसी प्रकार के चेंज जो आपने किए हैं उसको सेव करना चाहते हैं, तो हम यहाँ से नो कर देते हैं और यहाँ से इंटर, तो देखिए प्रोग्राम बंद हो गया। तो इस प्रकार से दोस्तों जो भी Microsoft Word में एडवांस लेवल का शॉर्टकट की था वो सभी का एक एक करके हम आपको बता दिए हैं। अगर इसमें किसी प्रकार की दिक्कत है, समस्या हुई तो हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, हम उसको बताने की ज़रूर कोशिश करेंगे। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। आज के लिए इतना ही।